Welcome guys, आपका फिर स्वागत है एक नई क्लास के साथ। और आज की इस क्लास में हम यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं Jet 2023 की जो एग्ज़ाम यहाँ पर होने वाली है, मई में कंडक्ट यहाँ पर करवाई जाएगी चौदह मई को। तो उसी के से संबंधित यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिए गए हैं ताकि Jet के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए हेल्प हो सके। इसके साथ साथ जितने भी Agriculture Supervisor है या फिर एग्रीकल्चर फील्ड के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए ये क्लास बेनिफिट रहने वाली है। इसलिए क्लास को एंड तक ज़रूर देखें और सारे क्वेश्चंस को आप नोट डाउन कर सकते हो ताकि आपको एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की जो वन लाइनर सीरीज़ है उनको बनाने में हेल्प मिल सके। ठीक है, चलिए क्लास को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है उसमें आपको पूछा गया है कि कौन सा फल आयरन का अर्थात फेरस, ठीक है, आयरन जिसका जो साइन होता है वो एफ ई होता है, एफ ई मतलब होता है फेरस होता है। ठीक है, ये आप सभी जानते होंगे कि आयरन का अच्छा स्रोत है वो होता है करौंदा होता है। कौन सा होता है? करौंदा होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, डायरेक्ट आपको पूछ लिया जाता है कि चलिए ये बताइए कि किन्नो किसने विकसित किया। जो किन्नो है श्री गंगानगर साइड जिसको मुख्य रूप से इनका प्रोडक्शन होता है, तो यहीं पूछा गया है कि किन्नो किसके द्वारा विकसित किया गया था। तो ये जो डेवलप किया गया था ये किया गया था एच बी फ्रोस्ट के द्वारा किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है टमाटर का लाल रंग। तो I think आप सभी को पता है, यहाँ पर चार क्वेश्चन हम लेके चलेंगे क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर ये क्वेश्चन है कि टमाटर का लाल रंग है वो लाइकोपीन नामक वर्णक के कारण होता है। मिर्च का लाल रंग होता है वो होता है केप्सेथीन के कारण होता है। हाईलाइट कीजिएगा कि केप्सेथीन के कारण मिर्च का लाल रंग होता है, जबकि मिर्च में जो तीखापन होता है वो होता है, याद रखिए, केप्सेसिन के कारण होता है। हाईलाइट याद रखिएगा, ठीक है, कैप्सेथीन के कारण लाल रंग होता है, कैप्सेसिन के कारण तीखापन पाया जाता है। ठीक है, क्लियर रहेगा यहाँ पर। इसके अलावा अगर आपको पूछ लिया जाए, आपने बार बार ये क्वेश्चन तो पूछा होगा कि जो आंसू आते हैं प्याज में वो किसके कारण होते हैं, ठीक है, एलाइल प्रोपाइल डाइसल्फाइड के कारण आते हैं। लेकिन कई बार आपको ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है कि आप ये बताइए कि प्याज में जो पीलापन पाया जाता है वो किसके कारण होता है, ठीक है, पूछ लिया जा सकता है, तो इसको भी आपको ध्यान रखना है। तो ये होता है क्वेरेसिटिन के कारण होता है। किसके कारण होता है? क्वेरेसिटिन के कारण होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि रिसेंटली जो है आपकी एग्जाम हुई थी Jet की, उसमें एक क्वेश्चन पूछा गया है, काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्वेश्चन है, चारों ही इंपॉर्टेंट वेराइटीज़ यहाँ पर ली गई है कि वर्षा उपहार किसकी एक फेमस वेराइटी है। ठीक है, तो ये सभी होती है भिंडी की वेराइटी होती है। अगर आपको पूछ लिया जाए अंगूर लता किसकी है, काफ़ी फेमस वेराइटी, काफ़ी पॉपुलर वेराइटी है, टमाटर की वेराइटी होती है। अंगूर लता टमाटर की वेराइटी होती है, वर्षा उपहार भिंडी की वेराइटी होती है। और अगर मैं यहाँ पर आपसे ये पूछ लेता कि सर आप ये बताइए कि एप्पल व ललित ये किसकी वेराइटी है, तो ये है याद रखिए अमरूद की वेराइटीज़ है। किसकी है? अमरूद की वेराइटीज़ है। ठीक है, इसके साथ साथ अगर आपको पूछ लिया जाए रूबी किसकी है, तो रूबी अनार की होती है।
और इसके साथ साथ एक और क्वेश्चन यहाँ पर है कि चलिए ये आप बता दीजिए कि पूसा रूबी किसकी है। I think बहुत बार आपको क्लास में एक क्वेश्चन करवा दिया था, तो इसको आपको बताना है कि पूसा रूबी है वो किसकी है। चलिए यहाँ पर देख लीजिए, अलग अगला जो क्वेश्चन है यहाँ पर कोई आपको डाउट वाले क्वेश्चन नहीं रहेगा, अर्थात रूबी है अनार की और पूसा रूबी है वो होती है टमाटर की। ठीक है, आपने क्या आंसर यहाँ पर दिया था वो आप यहाँ पर मैच कर सकते हो। अब अगर आपको पूछ लिया जाए कि पूसा स्नोबॉल है ये किसकी वैरायटी है, तो ये होती है फूल गोभी की वैरायटी होती है। इसके अलावा काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्वेश्चन लिया गया है, जब हम बगीचा लगाते हैं तब हमें यहाँ पर कुछ विधियाँ अप्लाई करनी होती है, जैसे वर्गाकार है, षट्भुजाकार है, त्रिकोणाकार है। तो उन्हीं में से यहाँ पर पूछा गया है कि बाग लगाने की ऐसी कौन सी विधि है जिसमें 15% अधिक पौधे लगाए जा सकते हैं, तो वो कौन सी होती है, षट्भुजाकार होती है। 15% की यहाँ पर बात की गई है, तो अधिक पौधे किस में लगाए जाते हैं, हेक्सागोनल या फिर जिसे हम बोल देते हैं षट्भुजाकार। इंग्लिश में क्या बोलते हैं, हेक्सागोनल, और हिंदी में बोल देते हैं इसे षट्भुजाकार। अब अगर आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि चलिए ये आप बता दीजिए कि बाग लगाने की सबसे सामान्य विधि है, अर्थात जिसको नॉर्मली यहाँ पर यूज़ किया जाता है, सामान्यतः जो आपको देखने को मिलती है बाग बगीचों में, वो कौन सी विधि आपको देखने को मिलती है, तो वो होती है याद रखिएगा वर्गाकार जो विधि है ये लगभग सभी किसानों के द्वारा अपनाई जाती है। ठीक है, इसके अलावा अगर बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर कि वानस्पतिक अनिषेक जनन, वानस्पतिक अनिषेक जनन अर्थात जिसे हम बोलते हैं वेजिटेटिव पार्थेनोकार्पी किस में पाई जाती है, तो यहाँ पर आप बता सकते हो कि सर जी कि वेजिटेटिव जो पार्थेनोकार्पी है ये तो केले में पाई जाती है। किस में पाई जाती है आप बता सकते हो सर जी, ये तो केले में पाई जाती है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन भी केले से ही लिया गया है कि केला क्या होता है, याद रखिए ये होता है त्रिगुणित होता है, त्रिगुणित होते हैं। केला क्या होता है, त्रिगुणित होते हैं। और यहाँ पर आपको एक मार्क करके आपको लिख लेना है कि जितने भी जो त्रिगुणित है, चाहे वो फल है या सब्जी है, वो सभी क्या होते हैं, याद रखिएगा बीज रहित होते हैं। ठीक है, यहाँ पर ये याद रहेगा। जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर ले सकते हो कि बीज रहित तरबूज होता है, तो वो क्या है, अभी आपको बताया कि बीज रहित क्या होते हैं, त्रिगुणित होते हैं, ट्राइप्लॉइड होते हैं। ठीक है, इसको आप नोट डाउन ज़रूर कर लें। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन पे यहाँ पर चलेंगे कि खीरा और बैंगन का उत्पत्ति स्थान कौन सा है, तो यहाँ पर आप खीरा ले सकते हो, बैंगन ले सकते हो, भिंडी ले सकते हो, ये सारे क्या हैं। इसके साथ साथ आप बेर भी ले सकते हो, ये सारे ही क्या हैं याद रखिएगा, इनका ओरिजिनल प्लेस माना गया है वो भारत को ही माना गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि बेर में कटाई छटाई का उचित समय कौन सा होता है, तो याद रखिएगा बेर, यहाँ पर काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यहाँ पर दो को एक साथ आपको ध्यान रखना है। अगर आपसे ये पूछ लिया जाए कि बेर में जो कटाई छटाई की जाती है तो उसका तो जो ऑप्टिमम टेम्परेचर सॉरी जो उपयुक्त समय होता है वो क्या होता है यहाँ पर, तो 15 अप्रैल से 15 मई का समय होता है। लेकिन अगर आपको पूछ लिया जाए कि अंगूर में अगर आपको पूछा जाए कि कटाई छटाई का जो उचित समय होता है वो क्या होता है, तो वो होता है याद रखिएगा जनवरी का माह होता है। कब होता है? जनवरी का माह होता है। इसके अलावा अगर आपको पूछ लिया जाए कि जैम सर्वश्रेष्ठ किसका बनाया जाता है, तो सेब का बनाया जाता है और जेली अमरूद की। क्यों? क्योंकि इसके जो कारण होता है मुख्य जेली बनाने का वो होती है पेक्टिन, और पेक्टिन किसमें सर्वाधिक पाई जाती है? अमरूद में पाई जाती है। अर्थात आप ये बोल सकते हो कि सर जी अधपके जो अमरूद होते हैं उनमें क्या होती है? पेक्टिन की मात्रा सर्वाधिक पाई जाती है अधपके अमरूदों में। ठीक है, चलिए पूर्ण जेली में अम्लता कितनी होती है? तो एक परसेंट होती है। पेक्टिन की मात्रा कितनी होती है? सॉरी, पेक्टिन की मात्रा जेलीमीटर से मापी जाती है। अगर आपको पूछा जाता है कोई यंत्र होता है कि पेक्टिन की मात्रा ज्ञात करने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है, तब आप बताओगे कि सर जी जेलीमीटर का प्रयोग किया जाता है। अगर आपके पूछ लिया जाए कि खजूर का प्रमुख रोग कौन सा होता है, तो तब आपको ध्यान रखना है ग्रेफियोला। कौन सा है? ग्रेफियोला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि फलों को पकाने के लिए उपयुक्त रसायन कौन सा होता है? सॉरी, यहाँ पर आप रसायन ना लेके हार्मोन आप मान सकते हो या फिर गैस आप मान सकते हो। ठीक है, तो फलों को पकाने के लिए जिस गैस का प्रयोग किया जाता है वो होता है इथाइलिन। ठीक है, ये द्रव फॉर्म में पाई जाती है और फलों को पकाने के लिए काफ़ी ज़्यादातर काम में इसको लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर बात करेंगे कि प्याज के भंडारण में अंकुरण को रोकने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? प्याज के भंडारण में अंकुरण को रोकने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तब आप बताओगे सर मेलिक हाइड्रेजाइड का प्रयोग किया जाता है। स्टोरेज में जो जर्मिनेशन को अगर आपको उसकी ग्रोथ को रोकना है तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं मेलिक हाइड्रेजाइड। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आलू की सुसुप्तावस्था तोड़ने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो लगभग ये क्वेश्चन आपको कई बार पूछा गया है और आपको ध्यान रखना है कि आलू की जो डोरमेंसी है अर्थात सुसुप्तावस्था है, इसको तोड़ने के लिए, इसको ब्रेक करने के लिए हमें जिसकी ज़रूरत होती है, जिस रसायन की ज़रूरत होती है वो होता है थायोयूरिया और इसके एक परसेंट घोल की, थायोयूरिया के एक परसेंट यहाँ पर घोल की हमें आवश्यकता होती है। इसके अलावा टमाटर के फल छेदक के जैविक नियंत्रण हेतु आदर्श फांस फसल है। फांस फसल मतलब होता है ट्रेप क्रॉप। कौन सी फसल? ट्रेप क्रॉप कौन सी होती है? तो टमाटर के साथ हम गेंदे को अगर प्रयोग करेंगे तो इससे क्या होता है याद रखिएगा, ये एक जो फल छेदक होता है अर्थात फ्रूट बोरर होता है, तो इसको कंट्रोल करने में ये हमारी हेल्प करता है। ठीक है, किसमें? ट्रैप क्रॉप में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर रहने वाला है। इसके अलावा आपके लिए एक बोनस क्वेश्चन यहाँ पर दिया गया है, अर्थात हाथ द्वारा परागण किसमें होता है? तो खजूर में किया जाता है। हैंड पॉलिनेशन अगर आपको पूछ लिया जाए कि हाथ के द्वारा परागण किसमें किया जाता है, तो याद रखिएगा खजूर में किया जाता है। इसके अलावा आपका जो बोनस क्वेश्चन है वो है कि कुल घुलनशील शर्करा की जांच किस यंत्र की सहायता से की जाती है? तो आपको ध्यान रखना है कि कुल घुलनशील शर्करा जो होती है ये की जाती है रिफ्रैक्टोमीटर से। इसका एक ताज़ा उदाहरण आप ले सकते हो, जैसे कि गन्ना है तो उसमें अगर शर्करा का आपको मात्रा ज्ञात करनी है तो उसके लिए हम किसका प्रयोग करते हैं? रिफ्रैक्टोमीटर का यहाँ पर प्रयोग करते हैं। किसके लिए आप ले सकते हो? यहाँ पर गन्ने के लिए आप ले सकते हो। ठीक है, तो I think यहाँ पर थर्टी क्वेश्चन हमने किए थे, काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पर क्वेश्चन से हर एक क्वेश्चन आपको एग्जाम में पूछा गया है या फिर आगे भी पूछे जाने की संभावना है। तो बिल्कुल बाकी इतने ही यहाँ पर हम आज की क्लास में क्वेश्चंस को क्लियर करेंगे, बाकी क्वेश्चंस हम और लेकर आते रहेंगे, तब तक बने रहिए हमारे साथ। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास के साथ। ठीक है, चलिए बाय बाय, टेक केयर।